तंत्र का मतलब है परम अनुशासन। इसका मतलब बेलागाम का मुक्ता नहीं है। अपने शरीर और मन को इस तरह इस्तमाल करना सीखना जैसे आप किसी अन्य बाहरी उपकरन का इस्तमाल करते हैं। ये एक अद्भुत भेंट है जो अगस्ते मुनी ने हमें दी है। उन्होंने एक ऐसे तंत्रिक प्रक्रिया स्थापेत की जो सौ प्रतिशत शरीर में स्थेत है बाहर से कुछ भी नहीं। जब आप तंत्र की बात करते हैं, हमने तंत्रिक शब्द कई बार सुना है और इसके बारे में कई तरह की चीज़े सुनने को मिलती हैं। क्या आप इस पर थोड़ा प्रकाश डाल सकते हैं? कि ये क्या है? क्या ये कोई काला जादू है? जादत स्रिष्टी काला जादू है प्रकाश इस स्रिष्टी में एक छोटी सी घटना है न क्या जादतर स्रिष्टी में अंधेरा नहीं है प्रकाश एक बहुत ही छोटी सी घटना है एक बहुत ही सिमित घटना प्रकाश तभी होगा जब कुछ जलेगा ये बत्तियां जलाने के लिए इस धर्ती पर अभी कुछ जल रहा है आपको ये समझना चाहिए जो लोग पर्यावरंद के प्रती जागरुक हैं रोश्नी के इन बिंदूओं के लिए कोई चीज कहीं जल रही है हम कहते हैं बल्ब जल रहा है वो भी जल रहा है पर इस जलाने के लिए कोई और चीज जल रही है है ना प्रकाश का यही तरीका है चाहे फिर वो कोई बल्ब हो या सूरज कुछ जल रहा है जो भी जलता है वो एक दिन खत्ल हो जाएगा हाँ इसलिए हम कहते हैं अगर आप गैर जिम्मेदारी से जलाते हैं तो हम कहते हैं आप मुंबत्ती को दोनों तरफ से जला रहे हैं क्योंकि हम समझते हैं प्रकाश तब ही होगा जब कुछ जलेगा तो अगर आप कुछ जला कर प्रकाश ला रहे हैं तो बहतर है कि आप प्रकाश को कंट्रोल करें और उसे कम से कम रखें वरना चीज़ें बहुत जल्दी जल जाएंगी तो प्रकाश एक बहुत सिमित घटना है बाकी पूरी सृष्टी एक काला जादू है तो ऐसी बहुत सी गुप्त विद्याएं हैं जिसका आप अभ्यास कर सकते हैं जरूरी नहीं कि वो जीवन के खिलाफ हो गुप्त विद्या का जीवन के खिलाफ होना जरूरी नहीं क्योंकि आपने किसी घटिया तांत्रिक के बारे में सुना है जो किसी का जीवन बरबाद करने या उसे बिमार करने या मारने की कोशिश करता है इसलिए आपको लगता है कि तंत्र एक बुरी चीज है क्योंकि समाज में आपने बस वैसे ही लोग देखे हैं लेकिन तंत्र सबसे उची कोटी का भी है शिव एक तंत्रिक है हर गुरु एक तंत्रिक है खीक है, अभी मैंने आपको शांभवी में दिक्षा दी, ये एक तंत्र है, वरना ये काम कैसे करेगा, तंत्र का मतलब है एक तरह की काबलियत, ये एक तकनीक है, अभी मैं अपना फोन निकाल कर किसी से बात कर सकता हूँ, जो दुनिया के दूसरे हिस्से में है, ये एक तकनी तकनीक है, मान लिजे बिना किसी फोन के, अभी मैं यूहीं अमेरिका में किसी से बात करूँ, तो ये तंत्र है, तो तकनीक तंत्र से बहुत जादा अलग नहीं है, आप अलग उपकरण इस्तमाल करते हैं, मगर असल में ये एक ही चीज है, जब आधुनिक तकनीक नहीं थी, तब तंत्र का बहुत महत्व था, लेकिन आज तंत्र का महत्व घट रहा है, जैसे जैसे आधुनिक तकनीक आगे बढ़ रही है, देखिए अभी आप मुंबई में आए हैं, बॉंबे, मुंबई, मैं इसे आपके दिमाग में ठीक कर रहा हूं, ताकि आप मुसीबत में ना जाना, आसान सफर नहीं है, अगर आप कदम बढ़ाएं, तो आप नहीं जानते कि आप वापस मुंबई पहुँचेंगे या नहीं, आपको पता नहीं मार्ग में क्या मिलेगा, आप शायद मन्जिल तक पहुँच ही ना पाएं, तो आप मुंबई में ही बैठ कर, सद्गु जरू, प्लीज, मेरी मदद के लिए, मैं नहीं आ सकता, प्लीज, अब अगर मुझे लगे कि अतुल के साथ कुछ करना चाहिए, जो मुंबई में है और कोईंबटोर नहीं आ सकता, तो शायद मैं उसे मुंबई में ही शांभवी दिक्षा देना चाहूं, लेकिन अतुल का म ऐसा इंसान जिसे तुमने देखा भी नहीं, वो तुम्हे कुछ कर रहा है, चुप करो और काम पर जाओ, वो कुछ अनुभव करने लगता है, पर उसका तर्क, उसके विचार और परिवार वो कहता है, मूर्ख मत बनो, फिर सद्गुरु ये करेंगे कि एक दक्षिन भारति ये चमेली का फूल उठाएंगे, जो मुंबई में नहीं उग सकता, और अतुल ऐसे बैठा है, फूल उसके हाथों में गिरा, अब अतुल, अब वो बैठ जाएगा, शांभवी की दिक्षा लेने के लिए तैयार, क्योंकि एक चमेली का फूल भेजा गया, लेकिन आज मैं आपको कॉल करके कहूंगा, यहां आजाओ, या किसी के साथ ब्रोशर भेज कर आपसे कहूंगा, यहां आकर सीखो, या अगर मैं आपको चमेली का फूल भेजना चाहूं, तो मैं DHL से भेजूंगा, तो आधुनिक तकनीक से तंत्र का प्रयोग खत्म होता जा रहा है, पर मै मैं चाहता हूं कि आप हजार साल पहले की बात सोचें, और समझें कि तंत्र कितना मूल्यवान था, हाँ, हजार साल पहले कलपना कीजिए, आप मुंबई में हैं और मैं कोईंबटोर में, आप मुझसे कुछ चाहते हैं, तंत्र के मूल्य की कलपना करें हैं तो आज इसका तो हर तरह के ढोंगी, हर तरह की बक्वास कर रहे हैं, तो तंत्र का बुरा होना जरूरी नहीं है। Now, the English word occult doesn't clearly specify what is it that they're calling as occult. हाल ही में, किसी ने मुझसे सामयामय में एक प्रशन पूछा, शायद किसी गुरु ने ऐसा कहा है, तंत्र बस अपनी सनक को छोड़ने का तरीका है, बस अपनी सनक से परे जाने का तरीका है, ये बक्वास है। दुर्भाग्य से आज हमें तंत्र शब्द को फिर से परिभाशित करने की जरूरत है, क्योंकि लोगों ने इसका अर्थ बदल दिया है। सबसे पहले ये समझते हैं, तंत्र शब्द का मतलब है तकनीक, लेकिन आप जिस तंत्र के बारे में सुन रहे हैं, वो अमेरिकी तटों से लोट कर आया है। आपको लगता है तंत्र का मतलब है बेलगाम का मुकता, नहीं, तंत्र का मतलब है परम अनुशासन, ये बेलगाम का मुकता नहीं है, ये परम अनुशासन है। अपने शरीर और मन को इस तरह इस्तमाल करना सीखना, जैसे आप किसी अन्य बाहरी उपकरन का इस्तमाल करते हैं, जैसे आप अपने कम्प्यूटर या स्कूरू ड्राइवर का इस्तमाल करते हैं, उसी तरह आप अपने शरीर और मन का इस्तमाल करना सीखते हैं, इसके लिए ज जबर्दस्त अनुशासन चाहिए, कामुक्ता या धीलापन नहीं, तंत्र वे चीज नहीं है, जो किताबें लिखी गई हैं, वे मुख्य रूप से पश्यमी लेखकों की हैं, हर तरह की चीज़ें, नहीं, तंत्रिक ग्रंथों में परम अनुशासन होता है, किसी तरह का क्योंकि वे शरीर की बात करते हैं, और फिलहाल आधुनिक समाजों में, अगर आप शरीर कहते हैं, तो उनके विचार सिर्फ शरीर के जनन आंगों के बारे में, ना कि शरीर के किसी और चीज़ के बारे में, तो अगर आप शरीर कहें, तो वे सिर्फ शरीर के कुछ हिस्सों के बारे में सोचते हैं, वे दिमाग को भूल चुके हैं, क्योंकि वे सिर्फ शरीर के कुछ हिस्सों के बारे में सोचते हैं, वे कामुकता के बारे में सोचते हैं, और उससे परे कुछ नहीं, इसका संबंद शरीर को एक जबरदस्त मशीन की तरह इस्तमाल करने से है और ये है भी अगर आपको इसका इस्तमाल करना नहीं आता तो आप यहां क्या करेंगे? अगर आप अपने शरीर और उसके पीछे की उर्जा का इस्तमाल करना नहीं जानते तो आप क्या करेंगे? आपका किसी भी चीज़ पर कोई असर नहीं होगा तो ये तंत्र है तंत्र का मतलब है तकनीक तंत्र मतलब एक निशित शमता तंत्र के बिना कोई गुरू नहीं होता अगर उसके पास कोई तकनीक नहीं है तो वो गुरू नहीं है वो बस एक कोमल संथ हो सकता है जो सबको आशिरवाद देगा आशिरवाद देगा आशिरवाद देगा आशिरवाद खुद निर्ने नहीं लेता अगर आप एक चोर हैं और आप संथ से मिलते हैं तो आप उसका अशिरवाद मांगेंगे और वे देंगे जिससे आप आज अपना काम अच्छे से करें क्योंकि उनके अशिरवाद में समझ नहीं है वे वैसे नहीं हो सकते क्योंकि वो उनके कंट्रोल में नहीं है यहां तक कि लुटेरों के भी, पिंडारी और वैसे लोगों के भी अपने देवी देवता और संथ होते थे उनके देवता हमेशा उनका मार्क दर्शन करते थे कि आज किस घर पर हमला करना है वे बहुत सफल थे, उन्होंने अपना काम सताबदियों तक किया, टाका डालना उनका काम था, तो अगर आप बस एक कोमल फूल जैसे संथ हैं, जो बस आशिरवाद देता है, आशिरवाद देता है, आशिरवाद देता है, उसे महत्वही नहीं बता रहा है, वे अपने तरीके से सुन्दर हैं, लेकिन वे किसी, वे उन लोगों के लिए नहीं हैं, जो आत्मग्यान की इच मैं रोज टीवी पर लोगों को कहते देखता हूँ, अरे मैंने बस ये पलंग खरीदा, मेरा पूरा जीवन बदल गया, ये जबरदस्त है। मुझे पता नहीं था कि एक पलंग या तकिया ऐसा कर सकता है, मुझे पता नहीं था। क्या आपने ये देखा है? मेरा पूरा जीवन बिलकुल बदल गया है, तो अगर आप किसी भंडार में जाएं और किसी ऐसी चीज के साथ बाहर आएं, जो आपके पास नहीं थी, तो आपका जीवन थोड़ा बहुत बदल सकता है, जीवन बदल जाता है, पर जीवन कितना बद गया, तो विलहाल जीवन बदल गया है, है कि नहीं? तो क्या हम उस चीज की बात कर रहे हैं? अगर हाँ तो ठीक है, आशिरवाद, आशिरवाद, आशिरवाद. लेकिन अगर आप आध्यात्मिक विकास परम प्रकृती तक पहुँचने की बात कर रहे हैं, तो किसी शमता के बिना एक गुरु क्या है? आप उसे गुरु नहीं कह सकते. शमता का मतलब है कुछ करने की काबलियत, जो लोग खुद नहीं कर सकते. तो अगर मैं चाहता हूँ ये बात आपके दिमाग में सपश्ट हो, कि अगर कोई तंत्र नहीं हो, तंत्र से मेरा मतलब है, अगर कोई त तकनीक नहीं हो, तंत्र संस्कृत में तकनीक को कहते हैं, उसे नहीं कहते, जो आपको समझा दिया गया है. तो अगर कोई तंत्र नहीं हो, तो वाकई कोई गुरु भी नहीं होगा. क्योंकि गुरु होने का मतलब है, ये एक मेकानिक का काम है, आपको चीज़ें ठीक करनी पड़ती हैं, ठीक करने के लिए आपको उन्हें समझना होगा, आपके हाथों में कोई तकनीक होनी चाहिए, और यहीं तंत्र है, क्या इशा में तंत्र है, बिलकुल है, हर जग है, हर लेकिन योग का महत्वई ये है, कि इसमें बाहरी विधिया नहीं होती, तंत्र के दो आयाम है, पहले में आप बाहरी सामगरी का इस्तमाल करके चीज़ें करते हैं, जिसमें विधिया होती है, योगिक तंत्र में आप सिर्फ अपने शरीर और उर्जा सिस्टम का इस्तमाल क इसे मोटे तोर पर दाएं हाथ और बाएं हाथ के मारगों के रूप में बाटा गया है बाएं हाथ के मारग में बाहरी सामगरी का इस्तमाल होता है दाएं मारग में बाहरी सामगरी नहीं, सिर्फ शरीर का ही इस्तमाल होता है काफी हद तक ये योगिक तंत्र है काफी हद तक इसे हम अपने अंदर करते हैं ये अगस्ते मुनी की अदभुत भेट है कि उन्होंने एक ऐसी तांत्रिक प्रक्रिया स्थापित की जो सौ प्रतिशत शरीर में स्थेत है जो बाहरी नहीं है तंत्र के अलग-अलग आयामों के लिए चावल के एक दाने या रेत के कन का भी इस्तमाल नहीं होता सब कुछ सिस्टम के अंदर ही होता है ये उन्होंने हमें भेट किया है ये सबसे बड़ी चीजों में से एक है इनसानी सिस्टम से जुड़ी ये सबसे बड़ी चीज है जो आज तक हमें किसी ने भेंट किये है ये उनकी भेंट है